बारती संस्कृती में अधिकान स्त्योहार किशी मंदिर, धार्मिक स्थल, नदियों के किनारी या किसी सारुजनिक स्थल पर एकत्रित होकर सामूहिक रुप से मनाये जाते हैं लेकिन सुक समरिद्धी और एश्वर की कामना के साथ दीपावली को हम अपने ही घर पर ही मनाते हैं ऐसे में कामना पूर्ती के लिए घर भी महतवपूर्ण हो जाता है इसके साथ ही इस तेवहार में उपियोग में आने वाली वस्तूओं के साथ-साथ पटाखों, मिठाईयों, इत्यादियों की खरिदारी तेवहार के पहले ही की जाती है वर्तमान समय में आगामी दीपावली तेवहार की तयारियों में लोग जुटे हुए हैं विजय दस्मी के तैवहार के बाद अब लोगों ने दीपवली के तैवहार की तैयारियां सुरू कर दी हैं। बजार भी दीपवली के असर पर साथ सज्जा के समान से गुलजार होने लगे हैं। बजारों में दुकानों पर विभिन प्रकार की सजावट की चीजें सजी लोगों ने अपने घरों में रंग रोगन करना भी शुरू कर दिया है सहर में हर तरफ पेंट वा हाड़वेर दुकानों पर भी पेंट, सफेदी, दिश्टेम पर आदि खरीदने के लिए भीन लगने लगी है वही घरों में भी साब सफाई का कारिय जोरों पर चल रहा है जैसे जैसे दिपावली का तयवहार नजदीक आता जा रहा है उसी प्रकार तयारियां भी जोर पकड़ती जा रही है इसके साथ ही बरतन वा सोने चांदी की दुकानों पर भी दुकानदारों ने दीपावली के तैवहार को देखते हुए अपनी तैयारियां सुरू कर दी है दीवाली के मद्दे नजर बाजारों में विभिन प्रकार की आकर्सक लड़ियां भी आने लगी है वही अनेक प्रकार की अकर्सक फोटो वा तश्वीरें भी बजारों में सजने लगी है सहर में ही नहीं ग्रामीर छेट्र में भी दीपावली की तैयार या जोरो पर चर रही है वो बड़ी मात्रा में ग्रामीड छेत्र से लोग समान की खरिदारी करने के लिए सहर में आ रहे हैं इसी के साथ ही कुमहारों ने विभिन प्रकार के मिट्टी के दिये तयार करने सुरू कर दिये हैं जहां से मिट्टी के दिये जीले के विभिन हिस्चों में भी सप्लाई किये जाते हैं। इन दिनों दिये बनाने का कारे जोरों पर चर रहा है। सहरी नहीं आसपास के छेत्र के गाओं में भी दिये बनाय जाते हैं। बुंगेली से विवेग जैस्वाल के साथ ब्यूरो रिपोर्ट आर जे रमजाज है